नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। ये वीडियो विशेष रूप से आपका माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षक बहाली से संबंधित है। चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या आपको बताया गया है। देखिए यहाँ पे छठे चरण और सातवें चरण की बात यहाँ पर किया जाएगा। आपका कहा जा रहा है कि माध्यमिक शिक्षकों की नए सिरे से बहाली होगी। अब नए सिरे से इसमें बहाली आखिर करने की सरकार की आखिर ज़रूरत क्यों पड़ी? सरकार सिर्फ इस बहाली को टालना चाह रही है, इस बहाली को लेट करना चाह रही है और कोई भी वजह नहीं हो सकता है। और ये बहुत ही गलत तरीके से किया जा रहा है, क्योंकि ये छठे चरण, एक तो चरण में इसको बांट करके लेट किया गया और छठे चरण के जब तक बहाली नहीं किया जाएगा तब तक सातवें चरण की बहाली आगे नहीं होगी। और यही मेन कारण है कि छठे चरण को लेट किया जा रहा है ताकि सातवें चरण को हमें करना ना पड़े, जितना ज़्यादा हो सके लेट करे और धीरे धीरे करके हम इलेक्शन की ओर बढ़ रहा है। देख रहे हैं ना, इलेक्शन की ओर ये इसका इशारा यही है। हमें तो यही लगता है कि एक एग्ज़ाम में एक वैकेंसी को क्लियर करते करते एक इलेक्शन हम अपना क्लियर कर लेंगे, ठीक है, हम अपना वोट बैंक सिर्फ बना लेंगे और इसके और इसका कोई भी मकसद नहीं हो सकता है। जितना आकर के बोलता है ये शिक्षा मंत्री, इसको कुछ समझ में तो आता नहीं है क्या बोलना चाहिए क्या करना चाहिए। अब देखिए ये न्यूज़ तो आप पढ़े ही होंगे, इसको देख लेते हैं एक बार न्यूज़ में आखिर बताया गया गया है। कल भी इस पर जो लेटर जारी किया गया था वो भी वीडियो आपको बनाए थे, नहीं देखें तब जा कर के देख लीजिएगा जो लेटर जारी किया गया है और सारे डेट से संबंधित कि किस डेट को आवेदन किया करना है, किस डेट को मेधा सूची बनेगा, किस डेट को उसका आपत्ति होगा, किस डेट को उसका निराकरण होगा, सारे चीज़ वहाँ पर दिया गया है। कहा जा रहा था कि राज्य सरकार के शिक्षा विभाग ने प्रदेश के सरकारी माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, हाई स्कूल, इंटर स्कूलों के लिए तीस हज़ार बीस पदों पर चल रहा था छठे चरण का आपका बहाली और उसी को तत्काल प्रभाव से रोका गया है, रोक दिया है। दो जुलाई को जारी शेड्यूल पर रोक लगाते हुए अब नए सिरे से बहाली की प्रक्रिया की घोषणा की गई है। अरे भैया, आपको पता है कि 2011 वाले अब स्टूडेंट बचे ही कितने हैं, क्यों उसके पीछे आप इतने मतलब कि उसको हमदर्दी दिखा रहे हैं? बताइए। आपको जो मेन टीचर है, जो ओरिजिनल टीचर अभी मिलने वाला है, इस पर आप क्यों नहीं फोकस कर रहे हैं? तो बात तो यहाँ ये है कि अगर हम 2011 वालों को झूठ मूठ के लटकाए रहेंगे तो 2019 वाले को नहीं लेना पड़ेगा, ठीक है, लेट से लेना पड़ेगा, क्योंकि जब तक छठा को नहीं लेंगे तब तक सातवां को नहीं लेंगे, क्योंकि आप पहले ही इसको बांट दिए हैं। पहला नंबर तो इसको बांटना नहीं चाहिए क्योंकि ये अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम था आपका।
कह रहा है कि इसके तहत 2 अगस्त से रिक्त पदों की गणना से लेकर के अगले पाँच महीने में 10 दिसंबर तक अंतिम रूप से चयनित मेधा सूची को जिले के एनआईसी की वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा और उसके बाद जिले के काउंसलिंग और नियुक्ति पत्र वितरण को अंजाम देंगे। सारा डेट आपको पिछले वीडियो में बताए थे, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे आपको, आई बटन में भी दे देंगे, वहाँ से भी आप देख लीजिएगा। करा एक नियुक्ति पत्र वितरण को अंजाम देंगे। अभी देखिए नियुक्ति पत्र वितरण का भी डेट नहीं दिया गया है, है ना, और ये दिसंबर तक चला गया, यानी कि आप मान लीजिए कि आप दिसंबर चले गए हैं, यानी कि 2021 आपको छठे चरण में ही आप क्लियर कर दीजिएगा। और पता नहीं कि अगर बीच में अगर चुनाव हो जाता है, पंचायत चुनाव, तो उसमें भी आप दो महीना गोल कर दीजिएगा बीच में, फिर कहिएगा बीच में चुनाव आ गया, फिर कहीं कोरोना ना आ गया तो फिर छः महीना और लेट कर दीजिएगा कि कोरोना आ गया। तो यहाँ सिर्फ टालने की बात हो रही है, करने की तो बात हो ही नहीं रही है सरकार के द्वारा। आगे देखिए कह रहा है कि पटना हाई कोर्ट के आदेश के अनुपालन में शिक्षा विभाग ने शुक्रवार को नया नियोजन शेड्यूल जारी किया। अधिसूचना के मुताबिक नियोजन इकाइयां नए सिरे से 1 जनवरी 2019 से 30 जून 2019 की अवधि के रिक्त की गणना करेंगे। यानी कि देखिए यहाँ झूठ मूठ के खाली की मतलब कि टालने के लिए 1 जनवरी 2019 से लेकर 30 जनवरी 2019 तक नए सिरे से जितने जो टीचर हैं जिनकी मृत्यु हो गई है, जो रिटायर कर गए हैं, ठीक है, उनको मतलब कि यहाँ पर रिक्त जोड़ा जाएगा। हमें नहीं लगता कि यहाँ 100 से 200 ज़्यादा यहाँ पर सीट बढ़ेगा, है ना, एक दो सौ सीट बढ़ेगा और उसी में मतलब ये इतना मामला झूठ मूठ के ये खींचा जा रहा है। बहाली करने के तो मन है नहीं, सिर्फ इसको लेट करना चाह रही है सरकार। कह रहा है कि इसके नियुक्ति होने वाले पदों की संख्या भी बढ़ जाएगी। 26 सितंबर 2019 तक नियुक्ति के अहंता रखने वाले एसटीटी उत्तीर्ण अभ्यर्थी रिक्त पदों के विरुद्ध 18 अगस्त से 17 दिसंबर तक, सॉरी 17 सितंबर तक आवेदन करने के पात्र होंगे। और ये फिर से आवेदन लिया जाएगा। बताइए क्या सरकार चाह रही है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। उफ, बच्चे इतने मतलब कि एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, रिजल्ट आता है, सब चीज़ होता है, और लास्ट में जब बहाली की प्रक्रिया जब होने वाला होता है तो सिर्फ टाल टाला जाता है इसको। दो सरकार ने 2 जुलाई को घोषित नियुक्ति शेड्यूल पर रोक लगाई। पटना हाईकोर्ट के आदेश के अनुपालन में की गई कार्रवाई। अब 30 जून 2019 तक की रिक्ति की होगी गणना। रिक्त पदों पर 18 अगस्त से 17 सितंबर तक होगा आवेदन। 30 जून तक उपलब्ध रिक्तियों छठे चरण के नियोजन में शामिल होंगे और मेधा सूची 10 दिसंबर तक आएगी। 10 दिसंबर तक आपका मेधा सूची आएगा। नियुक्ति पत्र का तो आप डेट दिए ही नहीं, हमें नहीं लगता कि नियुक्ति पत्र आप कब डेट दीजिएगा। बताइए आप नियुक्ति पत्र का डेट आखिर क्यों नहीं दिए, वो भी तो आपको देना चाहिए था कि कब आप नियुक्ति पत्र दीजिएगा।
यानी कि आप 2021 को आप समाप्त कर दिए, अब नियुक्ति पत्र का इसमें डेट भी नहीं है। बीच में अगर आ गया पंचायत चुनाव तो कम से कम दो महीना, ठीक है, दो से तीन महीना आप गोल कर दीजिएगा पंचायत चुनाव में। बीच में कहीं अगर आ गया कोरोना आपको नवंबर दिसंबर में, तो छः महीना तो फिर से गोल हो जाएगा। यानी कि आप एक साल इधर लपेट लीजिएगा धीरे धीरे करके। कुछ समझ में नहीं आ रहा कि कब आप बहाली करिएगा। तो और देखिए यहाँ पर कल जो लेटर जारी किया गया था, है ना, जो आपको जो पद है जिसके लिए ये फिर से जो बहाली प्रक्रिया जो शुरू हुई है उसी के लिए लेटर भी कल जारी किया गया था कि जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना सारण सेवा में जिला के सभी प्राचार्य, प्रधानाध्यापक, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक शिक्षक, ठीक है। विषय है यहाँ पर जिले के माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालयों में दिनांक एक एक दो हज़ार उन्नीस से तीस छः दो हज़ार उन्नीस तक सेवानिवृत्त, मृत और त्याग पत्र की रिक्त उपलब्ध कराने के संबंध में। यहाँ पर देखिए क्या कहा रहा जाए, जो सेवानिवृत्त हो गए हैं, रिटायर कर गए हैं, जो मृत हो गए, जिनकी मृत्यु हो गई या फिर जिन्होंने त्याग पत्र दे दिया है उसकी, अब इतने, और मान लीजिए जाए छः महीने में मात्र यहाँ पर कह रहा है कब से कब तक, एक एक उन्नीस से तीस छः उन्नीस तक। अब इतना में कितने जो टीचर होंगे जो सेवानिवृत्त हुए हैं, बहुत कम होंगे, मृत भी बहुत कम होंगे, त्याग पत्र तो हमें लगता है कि होंगे ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर मात्र हमें लगता है सौ से दो सौ सीट बढ़ेगा, उससे ज़्यादा सीट नहीं बढ़ने वाला है। बिना मतलब के सरकार के द्वारा लेट किया जा रहा है। महाशय कहा जा रहा है कि उपयुक्त विषय उप सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना के ज्ञापन वन टू टू एट दिनांक उनतीस सात दो हज़ार उन्नीस के अनुपालन में विद्यालय के माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालयों में दिनांक एक एक उन्नीस से दिनांक तीस छः उन्नीस तक सेवानिवृत्त मृत त्यागपत्र की रिक्त विहित प्रपत्र में पत्र प्राप्ति के साथ जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना सारण के लिए यहाँ पर देखिए आपको ईमेल आईडी दिया गया, इतना पर आपको भेजना है, ठीक है, जिस जिले के हैं उस पर, ठीक है। और यहाँ पर देखिए सारा चीज़ दे दिया है, क्रम संख्या दे दिया है, शिक्षक का नाम यहाँ पर देना है, है ना, विद्यालय का नाम देना है, प्रखंड है, नियुक्ति का विषय है, सारा चीज़ यहाँ पर आपको दिया हुआ है। और यही कल भी, कल ही आपको ये भी लेटर जारी किया गया था, ठीक, तीस तारीख को तीस का आपका डेट दिया हुआ है। तो ये देखिए इस प्रकार से सरकार आ, सिर्फ टालना चाह रही है। अब देखिए इनको ये जो शिक्षा मंत्री हैं, हमें तो नहीं लगता कि ये शिक्षा मंत्री हैं ये, ठीक है ना, ये भिक्षा मंत्री हैं। कह रहा है कि एसटीटी केवल पात्रता परीक्षा है, नियुक्ति परीक्षा नहीं है। अब इनको कौन समझाए, ये मंदबुद्धि व्यक्ति को कौन समझाए, बताइए कि ये पात्रता परीक्षा है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम है कि क्या है। आखिर लगता है ये नोटिफिकेशन पढ़े हैं लेकिन सिर्फ ये गुमराह कर रहे हैं, क्योंकि किसी चीज़ को हज़ार बार बोलने से इनको लगने लगेगा कि हाँ ये पत, मतलब पात्रता परीक्षा ही है। अब जो ओरिजिनली है चीज़ वो तो ओरिजिनल ही रहेगा ना। अब इनको कौन समझाए, समझाते समझाते तो थक गया। मीडिया वाला, विधायक लोग, हम लोग, सभी लोग इनको समझाते हैं, लेकिन इनको दिमाग में ढुकता नहीं है।
दिमाग में ढुक चुका है, लेकिन बस ये बरगला रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो ये भी देखिए न्यूज़ है। चलिए दोस्तों, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आज का अपडेट था। अब आगे हम लोग क्या करना है ये धीरे धीरे करके निर्णय लिया जाएगा। कल ही लेटर आया था, ठीक है, एक कुछ मीटिंग रखा जाएगा और मीटिंग के द्वारा कुछ इस पर निर्णय लिया जाएगा बहुत जल्द। आप लोग बने रहिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आने वाला जो भी अपडेट होगा वो आपको मिलते रहेगा। धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।